Hello friends, welcome to R K exam cracker. मैं विष्णु दत्त शर्मा एक बार फिर से आपका आपके अपने YouTube channel R K exam cracker पर स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए एक और इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट लेकर आया हूं। अभी यूपी गवर्नमेंट द्वारा एक बड़ी भर्ती आई है और इसके लिए फ्रेंड्स ये 9534 पदों के लिए वैकेंसी आई है। इसके लिए जो आवेदन प्रक्रिया है, जो फॉर्म भरने की प्रोसेस है, वो भी शुरू हो चुकी है, इसलिए आप जल्दी से अप्लाई कर लीजिए। और फ्रेंड्स, अगर आप जानना चाहते हैं कौन सी ये भर्ती है तो इसके लिए पूरी वीडियो को देखिए। यहाँ पर मैं आपको इससे जुड़ी जो जो महत्वपूर्ण जानकारी है वो सभी आपके साथ शेयर करूँगा और जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स आपके लिए इसमें जानने योग्य है उन सभी को आपको बताऊंगा। और फ्रेंड्स, मैं बताना चाहूँगा इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं डेली आपके लिए आपके एग्जाम से जुड़ी और जो इम्पोर्टेंट जॉब अपडेट से जुड़ी इन्फॉर्मेशन है वो शेयर करता हूं। अगर आप किसी भी सरकारी नौकरी या फिर किसी दूसरे एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को फॉलो करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें। ऐसा करने से आपको हमारे डेली वीडियो अपडेट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप किसी भी इम्पोर्टेंट अपडेट को मिस नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आते हैं आज की जो इम्पोर्टेंट अपडेट है उस पर, जानते हैं ये कौन सी भर्ती है। तो फ्रेंड्स, जो ये भर्ती आई है ये यूपी की भर्ती आई है, UP police recruitment and promotion board, इसके द्वारा ये भर्ती निकाली गई है। और ये सब इंस्पेक्टर यानी एसआई और अदर पोस्ट की ये भर्ती आई है। इसके बारे में जो ज़रूरी जानकारी है देखते हैं। जो एप्लीकेशन फ़ीस है आपकी, जो आपको फॉर्म भरने की फ़ीस है वो जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी सभी कैटेगरी के लिए, फीमेल के लिए, कोई भी कैंडिडेट्स हो सभी के लिए चार सौ रुपये है। सभी के लिए सेम फीस है, चार सौ रुपये आपको फॉर्म की फ़ीस जमा करानी होगी। और ये आप जो है ई चालान के through, debit card, credit card या नेट बैंकिंग, इसके थ्रू फीस आप जो है अपनी डिपॉजिट करवा सकते हैं। इम्पोर्टेंट डेट्स जानते हैं। जो एप्लीकेशन शुरू हुई है ये एक अप्रैल से भरने फॉर्म शुरू हो चुके हैं और आपके जो है लास्ट डेट है जो नोट करेंगे तीस अप्रैल तक आप जो है फॉर्म भर सकते हैं। इसके लिए एप्लीकेशन जो है ऑनलाइन आवेदन है आप जो वो वो आप ना कंप्लीट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जो एग्ज़ाम डेट है वो अभी जल्द ही जो है आपकी वेबसाइट पर आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा और एडमिट कार्ड है उसके बारे में भी अभी कोई डेट्स फिक्स नहीं है, अभी आपको जल्द ही ये नेक्स्ट जो आपके अपडेट्स आएंगी वैसे ही बता दिया जाएगा। और फ्रेंड्स, जो इसमें जो age limit होगी, जो आयु सीमा है वो है, सबसे पहले तो जो age limit है वो एक सात दो हज़ार इक्कीस से आपकी काउंट होगी और जो मिनिमम एज चाहिए इसके लिए इक्कीस साल होनी चाहिए और जो मैक्सिमम एज है वो अट्ठाईस साल होनी चाहिए। एज आपकी यानी जो ये ईयर भी दिया है एक सात उन्नीस सौ तिरानवे से एक सात दो हज़ार के बीच आपका जो है जन्म होना चाहिए, ये आपकी डी ओ बी होनी चाहिए। और जो बाकी एज रिलैक्सेशन की जो एक्स्ट्रा रूल्स हैं वो जो यूपी गवर्नमेंट के जितने भी रूल्स हैं उनके अकॉर्डिंग आपको ये फॉलो करने हैं, उसके अकॉर्डिंग एज रिलैक्सेशन आपको मिलेगा।
जो वैकेंसी डिटेल्स हैं जान लेते हैं। कुल जो पद हैं ये 9534 पोस्ट हैं, जिसमें सब इंस्पेक्टर की पोस्ट है 9027 और प्लेटून कमांडर की जो पोस्ट है वो है चार सौ चौरासी और फायर ऑफिसर की पोस्ट है तेईस। तो ये कुल अलग अलग पोस्ट बता दी मैंने। और जो एलिजिबिलिटी है सब इंस्पेक्टर और जो प्लेटून कमांडर है उसके लिए आपको जो बैचलर डिग्री होनी चाहिए आपके पास किसी भी स्ट्रीम में, कोई भी जो इंडिया की रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी है उससे, ओके। और जो फायर ऑफिसर है उसमें आपकी जो बैचलर डिग्री इन साइंस होनी चाहिए, साइंस में ही आपकी जो है डिग्री होनी चाहिए फायर ऑफिसर के लिए। फिर जो फिजिकल एलिजिबिलिटी है, जो फिजिकली आपकी शारीरिक दक्षता चेक की जाएगी इसमें, जो मेल कैंडिडेट्स हैं, जो जनरल ओबीसी और एससी के कैंडिडेट्स हैं, जो मेल हैं, उनके लिए हाइट एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए और जो एसटी के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए। चेस्ट जो है वो जनरल ओबीसी एससी के लिए सेवेंटी सेवेंटी नाइन से एट्टी फोर जो इंच होनी चाहिए आपकी और सेवेंटी सेवन से एट्टी टू के बीच होनी चाहिए ये आपकी एसटी कैटेगरी के लिए। और जो रनिंग होगी आपकी वो दोनों के लिए सेम है, 4.8, 4.8 किलोमीटर की रनिंग होगी, 28 मिनट में आपको ये पूरी करनी होगी। फिर फीमेल कैंडिडेट्स के लिए जो फीमेल कैंडिडेट्स जनरल ओबीसी और एस एससी कैटेगरी के हैं उनकी हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर होनी चाहिए और जो एसटी कैटेगरी की फीमेल है उनकी एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर होनी चाहिए। और जो चेस्ट है यहाँ पे आपके लिए फीमेल में ये कोई एप्लीकेबल नहीं है। और जो आपकी रनिंग होगी, रेस होगी, वो 2.4 किलोमीटर रनिंग होगी, 16 मिनट में आपको ये पूरी करनी होगी। तो ये आपकी रही फिजिकल टेस्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, जो इस भर्ती से रिलेटेड ये जो जो इम्पोर्टेंट जानकारी थी वो मैंने आपको यहाँ पर बता दी। आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी और ये अपडेट है जो मैं आपके लिए यहाँ पर लाया आपको पसंद भी आई होगी और आपको जो है काफ़ी जो आपके लिए हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन भी होगी है। तो फ्रेंड्स, इसी अपडेट के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे डेली वीडियो अपडेट्स जो मैं इस चैनल पर आपके लिए लेकर आता हूं, अगर पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए और हमारी डेली वीडियो अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें। ऐसा करने से आपको हमारे डेली वीडियो अपडेट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप एक भी इम्पोर्टेंट अपडेट को मिस नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसी इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे अपडेट्स और अच्छे टॉपिक के साथ। Thank you.